हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Vishal Singh में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं हिंदी सब्जेक्ट के जो आपके ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाते हैं पहले स्टार्टिंग में बहुविकल्पी के रूप में, उन्हीं प्रश्नों पे आज चर्चा करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न हमने जो लिए हैं इस वीडियो में। आपको एक वीडियो पिछले भी मैंने दे चुके हैं और एक वीडियो ये है और तीन वीडियो मतलब एक वीडियो और आपका आने वाला है। तीन वीडियो में आपके ये सारे प्रश्नों को कवर कर दिया जाएगा और क्लास और टेंथ और ट्वेल्थ दोनों बच्चों के लिए रहेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो आप ध्यान से देखिएगा इन प्रश्नों को, क्योंकि ये प्रश्न बहुत ही कई बार आपसे बार बार एग्जाम में रिपीट हुए हैं, तो आपसे पूछे जाने के हंड्रेड परसेंट चांस बनते हैं। तो इसलिए हम बात करेंगे यहाँ पे प्रश्नों की। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यूपी board exam की यहाँ पे तैयारी आप कराई जाती है। तो ये रहा आपके सामने प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे दिया है टेंथ और ट्वेल्थ दोनों बच्चों के लिए और हिंदी सब्जेक्ट है। अब सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न और साथ में आपको आंसर भी दिया जाएगा। देखिए पहले प्रश्न में आपको क्या कर रहा है, ध्यान से देखिएगा। दो तरह से आपके question ये पूछे जा सकते हैं। जैसे इसमें लिखा है तितली उपन्यास के रचनाकार कौन है। जो तितली आपका उपन्यास है इसके रचनाकार कौन है, तो हम यहाँ पे आंसर देते हैं जयशंकर प्रसाद, क्योंकि तितली उपन्यासकार के रचना जयशंकर प्रसाद हैं जी हैं। तो इसी तरह आपसे अगर प्रश्न पूछ दिया जाए कि जयशंकर प्रसाद जी के एक उपन्यासकार के उपन्यास के नाम लिखिए, जयशंकर प्रसाद के एक उपन्यास के नाम लिखिए, तो आप वहाँ पे तितली डाल सकते हैं। तो इस तरह दोनों तरफ से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, एक तरफ से नहीं दोनों तरफ से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो दोनों तरफ से आप कोशिश करेंगे याद करने के लिए। अगर एक तरफ से याद कर लेते हैं तो दूसरे तरफ से आपकी दिक्कत नहीं होगी। तो पहला प्रश्न था ये। इसी तरह हम दूसरे प्रश्न की बात करें तो बाणभट्ट की आत्मकथा, जो बाणभट्ट आपका बाण बाण बाणभट्ट आपकी कथा जो है, आत्मकथा है, किस विधा की रचना है? तो ये किस विधा की रचना है? ये उपन्यास है, उपन्यास विधा की ये रचना है। तो बाणभट्ट की आत्मकथा उपन्यासकार उपन्यास विधा की रचना है। यहीं पर हम तीसरे प्रश्न की बात करें तो हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास कौन सा माना जाता है? तो हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास कौन सा माना जाता है? तो परीक्षा गुरु है, जो कि हिंदी का मौलिक उपन्यासकार मतलब प्रथम मौलिक उपन्यास माना जाता है।
इसी तरह हम चौथे प्रश्न की बात करें तो चौथे प्रश्न में आपको वोल्गा से गंगा, वोल्गा से गंगा गद्य विधा की दृष्टि से है, ये आपको ऑब्जेक्टिव प्रश्न में पूछा गया था। वोल्गा से गंगा गद्य विधा की दृष्टि से है तो कहानी संग्रह, इसका आंसर है कहानी संग्रह। इसी तरह पांचवें प्रश्न की बात करें तो डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है, किसी एक रचना का नाम लिखिए, ये भी आपसे दे सकता है। अगर आपको ऑब्जेक्टिव प्रश्न में पूछेगा तो ठीक इसी तरह पूछेगा और उसमें एक ऑप्शन रहेगा कुटज। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है कुटज। इसी तरह छठवें प्रश्न की हम बात करें तो रसज्ञ रंजन निबंध संग्रह के रचनाकार हैं, इसके मतलब रस रसज्ञ रंजन निबंध संग्रह की रचनाकार हैं तो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी हैं। इसी तरह हम सातवें प्रश्न की बात करें तो इसमें आपसे पूछा गया है निंदा रस के रचनाकार कौन है। निंदा रस के रचनाकार कौन है तो हरिशंकर परसाई जी हैं निंदा रस के रचनाकार। इसी तरह हम आठवें प्रश्न की बात करें तो भाषा और आधुनिकता, जो भाषा और आधुनिकता आपको दिया गया है निबंध के लेखक की एक निबंध है, इसके लेखक के कौन है तो सुंदर रेड्डी जी हैं। इसी तरह आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि भाषा और आधुनिकता की किस विधा की है, तो आपको यहाँ पे निबंध लिखना होगा। ये बहुत कई तरह से आपके प्रश्न रिपीट कर कर पूछे जा रहे हैं। इसी तरह हम नौवें प्रश्न की बात करें तो नौवें प्रश्न में पृथ्वी पुत्र, पृथ्वी पुत्र किस विधा की रचना है तो निबंध संग्रह। देखिए इसमें भी पूछ दिया गया पृथ्वी पुत्र किस विधा की रचना है। इसी तरह यहाँ पे भी पूछा जा सकता, पूछा जा सकता है भाषा और आधुनिकता किस विधा की रचना है, तो आप पे निबंध संग, ये निबंध आप लिखेंगे। अगर लेखक पूछ दिया तो सुंदर रेड्डी जी हैं इसके। <coughs> सॉरी। इसी तरह आपसे पूछ दिया गया सुंदर रेड्डी जी की एक निबंध रचना, रचना का नाम लिखिए, तो यहाँ पे भाषा और आधुनिकता यहाँ पे आप लिखेंगे। तो ये रहे नौ प्रश्न जो आपको बहुत से इंपॉर्टेंट है और आगे भी इसी तरह आपको वीडियो मिलते रहेंगे। तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो आइए हम मिलते हैं अगले वीडियो में और भी अन्य जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।